हेलो फ्रेंड्स, जय माँ बगला जय Singh. Thank you so much आप सभी हमें इतना प्यार दे रहे हैं, सब लोग मुझे एनिवर्सरी विश कर रहे हैं, लेकिन मैं आप सबको बताऊँ, आज मेरी शादी की सालगिरह नहीं है। हमारी, मेरी और प्रधु की शादी की सालगिरह है उन्नीस फरवरी। उन्नीस फरवरी को हम दोनों ने महाशिवरात्रि के दिन शादी की थी। ये सारा काम तो ज़बरदस्ती हुआ था और ऐसे तो बहुत बार शादियाँ हो चुकी है, हर शादी का कैसा, लेकिन हाँ आज का दिन प्रपोज़र का है। आज के दिन ये विद्या देवी हर काम सबसे पूछ के करती है, लेकिन आज मैंने बगैर पूछे ही अपने प्रभु को दहाणु महालक्ष्मी में नया साल का दिन था दिवाली का। नया साल का दिन था दिवाली का, लाल कलर की साड़ी पहनी हुई थी। वो लाल कलर की साड़ी की फ़ोटो शायद आपने अभी मेरी बेटी ने एक यूट्यूब पे वीडियो बनाई है गाने की, उसमें देखिए एक लाल कलर की साड़ी पहन के मैं बैठी हूँ सोफे पे। उस साड़ी में ही मैंने अपने प्रभु को प्रपोज़ किया था। और प्रपोज़ क्या किया था, इतना बड़ा आदमी, इतना डेयरिंगबाज आदमी, आज भी मुझे याद है कि सिर्फ प्रपोज ही नहीं किया था, उनको गले लगकर किस तक कर लिया था, <laughs> मतलब गाल पे ऐसा किस कर लिया था। उस वक्त मुझे आज भी याद है कि <laughs> मेरे प्रभु का हाथ स्टेयरिंग पे हिलना शुरू हो गया था कि ये क्या है। मतलब मैंने पहली बार ऐसा कुछ किया था। तो आज का दिन ऐसा है कि आज के दिन विद्या देवी ने अपने प्रभु को पूरी दुनिया पूरी दुनिया के सामने कैसा, प्रभु को सबके अपने मतलब पूरी लाज शर्म सब छोड़ के उनको ये कहा था कि मैं आपसे प्यार करती हूँ, और धमकी भी दिया था कि सिर्फ प्यार नहीं करती हूँ, आप मुझे ना सुनना पसंद नहीं है और मुझे आपके मुँह से ना नहीं सुनना है। उस वक्त प्रभु ने इतनी प्यारी सी स्माइल की थी, क्योंकि उनकी एक आदत है कि जब वो स्माइल करते थे तो एक दा मतलब एक गाल से हंस रहे थे, और उनकी उस प्यारी सी स्माइल के लिए वो शर्म से इतने पानी पानी हो गए थे <laughs> कि मुझे आज भी याद है कि शायद उनको उस रात को नींद नहीं आई थी ऐसा। और बहुत अच्छा क्लाइमेट था, बहुत अच्छा उस वक्त का समय बहुत अच्छा था। मतलब वो सिर्फ आँखों आँखों से बात करना, प्यार से बात करना, सिर्फ और सिर्फ सोचते रहना। <laughs> आज भी याद है कि सामने की दुकान पे जाके, सामने की दुकान के सामने मतलब जैसे कुछ सामान लेने भेजा जा रहा है तो सामने बस स्टॉप पे जाके मैं खिड़की पे खड़ी हूँ तो भी बस, जो कि सिर्फ ज़्यादा फासला नहीं, सौ मीटर का भी फासला नहीं, फिर भी वहाँ से फ़ोन करना, क्या कर रही है, चौबीस घंटे बैठे रहना, मतलब दिन भर, मतलब मेरे ख्याल से बेशुमार, बस चौबीस घंटे बेशुमार प्यार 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 ही करना। हम लोग तो आज तक भी सच बताऊँ ना, अभी मैं आज के दिन मेरे लिए बहुत बड़ा है। शादी की सालगिरह तो छोड़िए, लेकिन आज के दिन मेरे लिए बहुत बड़ा है कि ज़िंदगी में पहली बार मुझे प्यार हुआ, और प्यार होने के बाद जिससे प्यार हुआ मैंने उसको प्रपोज़ किया और उसने भी मुझे हाँ बोल दिया। लेकिन उसके बाद भी मैंने उससे पूरी तरह से वो रिश्ता वो नहीं, और प्रपोज़ करने के पहले मैं आपको सच बोलूँ, मैंने अपने बच्चों से इजाज़त ली थी। जब दिवाली की छुट्टी के लिए मैं अपने बच्चों को अपने घर ला रही थी, तो मैं अपने घर लाते समय मैंने अपने बच्चों को पूछा था ये बात कि मैं क्या मतलब मुझे अंकल पसंद है तो मैं क्या इन्हें प्रपोज़ कर सकती हूँ, अपनी ज़िंदगी में ला सकती हूँ? तो जब मेरे तीनों बच्चों ने मुझे हाँ कहा था, उसके बाद मैंने आज अपने प्रभु को प्रपोज़ किया था, क्योंकि उन्होंने कहा था, मम्मी, आपकी ज़िंदगी आप कुछ भी कर सकते हो। उसके बाद मैंने ये डिसीज़न लिया था और आज के दिन मैंने उन्हें प्रपोज़ किया था। ये दिन मेरे लिए मतलब बहुत बड़ा दिन है। कहते हैं ना, प्रपोज़र दिन बहुत बड़ा होता है। आज की ज़िंदगी में खुशी खुशी आती है और वो दिन है और आज का दिन है। पाँच साल हो गए हमारे रिश्ते को। ना हमारा झगड़ा कम हुआ है, झगड़ा तो बहुत होता है, ना हमारा झगड़ा कम हुआ है, ना हमारा प्यार कम हुआ है, ना हमारी केयरिंग कम हुई है, ना एक दूसरे के रहने के बगैर की आदत गई है, कुछ भी नहीं। आज मुझे सबने विश किया है, लेकिन मैं सबको ये बता रही हूँ कि हमारी शादी की सालगिरह नहीं है। ऐसी बात है। हमारी एनिवर्सरी नहीं, आज प्रपोजल डे है। ये बहुत अच्छा दिन है। और दूसरी बात, आज मुझे सच में तैयार होना चाहिए, मुझे बहुत सारे अभी आप मुझे मैक्सी में देख रहे हैं, लेकिन मैं क्या करूँ तैयार होके? जिसके लिए तैयार होना है वो यहाँ से कहते हैं ना, वो गाना है ना, साजन मेरा उस पार है। <laughs> तो ऐसी बात है कि मैं बॉम्बे से हूँ, पंद्रह सौ किलोमीटर दूर, यहाँ विंध्याचल में बैठी हूँ, अपने रूम में बैठी हूँ, सुबह रात सुबह तक तीन बजे तक पूजा की है, तो मन और इच्छा नहीं है तैयार होने का, सच बोलूँ तो, क्योंकि किसी को मिस करते हैं ना हम बहुत ज़्यादा, तो इच्छा नहीं होती है। मुझे पता है मेरा प्रभु भी मुझे बहुत ज़्यादा मिस कर रहा होगा, लेकिन कुछ बातों से मैं अपने प्रभु से नाराज़ हूँ कि मुझे प्यार बहुत दिया उन्होंने, प्यार बेशुमार दिया, इस दुनिया की मतलब इस दुनिया की राजकुमारी के जैसा मुझे हाथ में रखा। लेकिन कहीं कहीं मामलों में जहाँ उन्हें स्टेप उठाना चाहिए था, जैसे मेरी एक शिकायत है उनसे आज के दिन, जैसे हर एक औरत अपने पति से गिफ्ट मांगती है, तो मैं भी यूट्यूब के ज़रिए उनसे गिफ्ट मांग रही हूँ कि जहाँ पे अगर हक की लड़ाई हो ना, तो वहाँ पे अपनी बीवी को हक का दर्जा देना चाहिए। अगर मैं अपने पति से कोई बात की शिकायत करती हूँ कि मुझे ये इंसान परेशान कर रहा है, देखिए जब मेरे को नशा दिया जाता था ना, तो मैं अपने पूरे घर वालों को कहती थी मुझे रोड पे ये लोग दिख रहे हैं, वो लोग दिख रहे हैं, आते जाते दिख रहे हैं। तो कभी किसी ने ये नहीं ये नहीं किया कि सब लोगों ने सामने बैठकर, सब लोगों ने उस चीज़ को क्लियर नहीं किया कि तू चल बाहर देख, ऐसा कुछ भी नहीं है, ये कुछ नहीं, ये सारा कुछ मेरे प्रभु ने किया। जब मैं डरती थी ना बाहर कोई है वो है, तो वो लोग ने मुझे बाहर निकाला। बाहर निकाल के ये बात पे तो मैं आरिफ को भी thank you बोलूँगी, क्योंकि उसने भी मुझे बाहर निकाला, वो अपनी पूरी गाड़ी मेरे पास दे दिया था। हालांकि वो गाड़ी मुझे बाद में पता चली मेरे प्रभु की थी। वो लोग गाड़ी से बाहर लेके जाते थे, यहाँ तक कि मुझे जिस कुमाता से दिमाग में जिस कुमाता लोगों ने मेरे पीछे आदमी छोड़ दिए थे मारने के लिए, वो मेरे को उसके घर के सामने ले जाके गाड़ी खड़ा रखता था कि देखो दीदी ऐसा कुछ भी नहीं है, ऐसी बात है। लेकिन बाद में उनकी भी नहीं है। देखो वो भी अच्छा ही था, आरिफ भी ख़राब नहीं था, लेकिन उसको भड़काने वाले उसके अपने दोस्त थे। उसके दिमाग में ये भर दिया था कि तू नौकर रह जाएगा और नौकर मालिक बन जाएगा। ये बात वो भूल गया था कि प्रभु मेरा प्यार था, वो मेरा भाई था। भाई और पति की जगह बहुत अलग रहती है। उस चक्कर में आज वो भिखारी बन के रह गया है और लोग जिसने उसको भड़काया वो राजा बन के घूम रहे हैं। ये बात उसको समझ में नहीं आई, ऐसी बात है।
तो मेरी शिकायत मेरे प्रभु से यही है कि अगर मैं आपसे बैठ के, अगर मैं आपसे बैठ के अपने दिल की बात कहती हूँ अकेले में कि ये इंसान गलत है और ये इंसान की वजह से मुझे तकलीफ़ हो रही है तो मैं चाहती हूँ कि मेरा पति उस बात को क्लियरफिकेशन करे और सामने करे। जैसे एक बच्चा अगर अपने माँ बाप से आके शिकायत करता है कि मम्मी पापा मुझे ये बच्चे ने मारा या मुझे इस बच्चे ने ऐसे बोला या कुछ किया, क्योंकि मियाँ बीबी का ये रिश्ता एक ऐसा होता है ना, दोस्तों के जैसा होता है। और एक दोस्त और एक मियाँ बीबी और एक औरत अपने पति के सामने हमेशा बच्चे जैसा बिहेव करती है, क्योंकि पति को वो उसका बचपना ही बहुत प्यारा रहता है। मेरा प्रधु मुझसे एक ही बात से डरता है, मैं सबको गाली देती हूँ ना उस बात से नहीं डरता, लेकिन जब देखेगा कि मैं किसी से बचपने में बात कर रही हूँ, अभी हाल ही में जैसे मैंने किसी एक दो जन को अपना दोस्त कहा, वो बात भी उसे बर्दाश्त नहीं हो रही, कैसे कैसे दोस्त कह दिया, एक दो का दोस्त कैसे बना लिया, ये बात होती है। तो एक औरत जब बच्चा बन के अपने पति से शिकायत कर रही है, और दूसरी बात, एक बीवी कभी बर्दाश्त नहीं करेगी कि उसकी बराबरी में मैं आप किसी और औरत को रखूँ। मैं किसी की बराबरी नहीं चाहती हूँ, ऐसे औरत को रखो मतलब ऐसा नहीं, मतलब मैं ये चाहती हूँ कि मेरा कंपेयरमेंट, मतलब मेरी बराबरी किसी से भी मत करो, मेरा कंपेयरमेंट मत किसी से करो, मैं किसी के बीच में नहीं बोलती हूँ। लेकिन अगर मैं आपके आपके पास आके शिकायत कर रही हूँ कि मुझे इस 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 इंसान से प्रॉब्लम है, ये इंसान आप पर ध्यान दे रहा है, ये इंसान आपको देख रहा है, बोल रहा है, कर रहा है, तो एटलीस्ट मेरा मन रखने के लिए तो इंसान को सामने से पूछो कि भाई ये दिक्कत है मेरी बीवी को, मैं अपनी बीवी से बहुत प्यार करता हूँ, क्या बात है। अगर आपके दिमाग में ऐसा कुछ है तो प्लीज़ हटा दो, और नहीं है तो बोलो मैं हटवाता हूँ, ये गलती दोबारा होनी नहीं चाहिए, ये चीज़ मुझे पसंद नहीं है। वो चीज़ जब इंसान सामने खड़े होके बोलता है ना, जैसे एक बच्चे को, अब जैसे बच्चा माँ बाप से शिकायत करता है और माँ बाप जब उस इंसान को जाके डांटते हैं ना, तो बच्चे के अंदर एक घमंड आता है कि अरे मेरे पापा मम्मी है ना, तो डायरेक्ट। अभी जैसे मेरा लड्डू है, जरा सा अगर जैसे मेरी प्रांजल ने भी उसको डांट दिया, मार दिया ना, तो बार बार जाके बोलता है प्रधु को, पापा इसको डांटो, इसने मुझे डांटा, पापा इसको डांटो। तो जब तक वो प्रधु डांटते नहीं है तब तक वो शांत नहीं बैठता है। तो कहीं ना कहीं वैसे मेरे दिल में भी एक कोने में दर्द होता है कि जब मैं बार बार ये बात बोलूँ कि ये चीज़ गलत है, आप इसको बोलो, इसको बोलो, तो मैं चाहती हूँ कि वो चीज़ बोलो, वो चीज़ करो कि भाई ये चीज़ मत करो, नहीं पसंद है मेरी बीवी को, क्योंकि लाडली तो हूँ ना मैं, मैं खुद जानती हूँ मेरा प्रधु इस दुनिया में अगर सबसे ज़्यादा प्यार किसी को करता है ना, वो मुझसे करते हैं, ऐसी बात है। लेकिन उस प्यार को वो समझ नहीं पाते, जो बचपना मुझे दिखाना चाहिए वो बचपना वो दिखाते, बस ये नाराज़गी है। लेकिन आज गिफ्ट के तौर पे यही बोलूँगी कि अगर मेरे लिए प्यार है, सम्मान है, तो वो सम्मान और वो प्यार दिखाओ, क्योंकि आज की तारीख में तुम्हारे दिल का कोई दरवाज़ा खोल के नहीं देखता। जब तक तुम जताओगे नहीं तब तक हमें पता कैसे चलेगा कि आपको हमसे प्यार है। प्यार तो बहुत सारा है। <laughs> पाँच साल से एक भी दिन हमने बस प्यार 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 ही किया है, इन पाँच सालों में बाकी कुछ भी नहीं किया।
झगड़ा भी बहुत सारा किया है। हमारे झगड़े के बीच में भी कोई नहीं बोलता है। हमारे एक मनिया भाई है, वो तो हँसते हैं, बोलते हैं, इनका झगड़ा झगड़ा है, अभी एक दो घंटे में देखो झगड़ा निपट जाएगा। मैं दिखावे की ज़िंदगी नहीं जीती हूँ। मैं प्यार की ज़िंदगी जीती हूँ और प्यार से चाहती हूँ। और मैं चाहती हूँ कि अगर मैं जिसको अपना मानती हूँ, मैं उसको अपना प्रोटेक्शन मानती हूँ, मैं चाहती हूँ कि जो मेरा प्यार है, जो मेरा पति है, वो एक पीपल के छाँव की जैसा है, एक पीपल के पेड़ के जैसा है। मैं उसके अंदर अपने आप को सुरक्षा मानती हूँ। लेकिन जब मैं चाहती हूँ कि जब मैं उससे इसकी, उससे किसी की शिकायत करती हूँ तो भले झूठे मुँह उसको डांटे, लेकिन उसको उस वक्त डांटे मेरे सामने कि तूने ऐसा क्यों बोला। तो मुझे फिर एक बच्चे जैसे मन को अच्छा लगता है कि हाँ मेरे लिए किसी ने तो स्टेप उठाया। और जब कोई ऐसा नहीं करता, उल्टा मेरे लिए, मुझे सामने वालों के लिए डांटा जाता है ना तो मेरा दिल कहीं ना कहीं फिर टूट जाता है। ऐसी बात है। मन की बात बोलना बहुत कम लोगों की बात है, लेकिन मैं अपने मन की बात ऐसे बोल के दिखा रही हूँ। तो आज मेरी एनिवर्सरी नहीं है, प्रपोजल डे है। Thank you so much.